दोस्तों हर हर महादेव। दोस्तों केदारनाथ मंदिर उत्तराखंड में चार धाम और पंच केदार का एक हिस्सा है और भारत में भगवान शिव के बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक है। यह जगह इतनी पवित्र है कि हर कोई जीवन में एक बार यहाँ जरूर जाना चाहेगा। अगर आप केदारनाथ यात्रा की सोच रहे हैं या जाने वाले हैं तो आज की यह वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी इंफॉर्मेटिव होने वाली है, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आपको वो सब बताने वाला हूं जो कि हर वो इंसान जो कि पहली बार केदारनाथ यात्रा करने जा रहा है उसके मन में होती है, जैसे कि कैसे जाएं, कहां रुकें, यात्रा का पूरा खर्चा और इस यात्रा को पूरा करने में कितना समय लगेगा और भी बहुत कुछ। तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। दोस्तों सबसे पहले यात्रा के लिए आपको अपना registration करवाना होता है, जिसे आप ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों तरीकों से करवा सकते हैं। अब बात आती है कि केदारनाथ तक पहुंचे कैसे। सबसे पहले दोस्तों आपको पहुंचना होगा हरिद्वार। हरिद्वार तक आप सड़क मार्ग या फिर रेलवे मार्ग से आसानी से पहुंच सकते हैं। हरिद्वार बस अड्डा और रेलवे स्टेशन आमने सामने हैं। हरिद्वार से फिर हमें जाना होता है सोनप्रयाग। हरिद्वार से सोनप्रयाग के लिए आपको बस, टैक्सी आसानी से मिल जाती हैं। अगर मैं बस की बात करूं तो बस में आपको प्रति व्यक्ति के हिसाब से पाँच सौ रुपये और टैक्सी के लिए प्रति व्यक्ति नौ सौ से हज़ार रुपये देने होते हैं। हरिद्वार से सोनप्रयाग की दूरी लगभग दो सौ अड़तीस किलोमीटर की है, जिसे पूरा करने में आपको लगभग आठ से नौ घंटे का समय लग जाता है।
तो फ्रेंड्स फाइनली हम पहुंच चुके हैं सोनप्रयाग।
दोस्तों सोनप्रयाग पहुंचने के बाद आपको जाना होता है गौरीकुंड। गौरीकुंड की दूरी सोनप्रयाग से पाँच से छः किलोमीटर की है और इस दूरी को पूरा करने में आपको पंद्रह से बीस मिनट का समय लग जाता है। सोनप्रयाग से गौरीकुंड पहुंचने के लिए आपको यहाँ की लोकल टैक्सी का प्रयोग करना होगा, जो कि प्रति व्यक्ति आपसे पचास रुपये लेते हैं और आपको गौरीकुंड पहुंचा देते हैं।
ये रही गौरीकुंड की मार्केट है, देख लो भाई, पतली सी गली है, इसी के चारों तरफ मार्केट भी है, होटल्स भी है, होटल्स। तो दोस्तों ये रहा सामने गौरीकुंड। रात के टाइम में देखो धुआं सा निकल रहा ना हल्का हल्का, वो देखो गौर से,
दोस्तों अब बात आती है कहाँ रुकें। तो दोस्तों आप चाहें तो आप सोनप्रयाग भी रुक सकते हैं या फिर आप गौरीकुंड में भी रुक सकते हैं। दोनों ही जगह आपको रुकने और खाने की सुविधा मिल जाएगी। यहाँ पर आपको चार सौ से छह सौ तक डॉर्मेट्री की सुविधा मिल जाएगी और बारह सौ से होटल के रूम मिल जाएंगे। दोस्तों अब बात आती है कि आगे की यात्रा कैसे करें। दोस्तों केदारनाथ मंदिर की यात्रा गौरीकुंड से सुबह चार बजे शुरू हो जाती है। गौरीकुंड से केदारनाथ मंदिर सोलह किलोमीटर की दूरी पर है, जिसे पूरा करने में आठ से दस घंटे का समय लग जाता है। बाकी सारी चीज़ें आपकी शारीरिक क्षमता पर निर्भर करती है। वैसे तो गौरीकुंड से केदार मंदिर तक की पैदल यात्रा करने में एक अलग ही आनंद आता है, पर कुछ लोग अपनी शारीरिक परेशानियों की वजह से इस यात्रा को पैदल नहीं कर पाते। ऐसे में आप अपनी इस यात्रा को हेलीकॉप्टर, घोड़े खच्चर, पालकी आदि के द्वारा भी पूरी कर सकते हैं। दोस्तों अगर मैं सबसे पहले विकल्प की बात करूं तो वह है हेलीकॉप्टर, जिसमें आपको प्रति व्यक्ति पचपन सौ रुपये देने होते हैं, जिसमें आपका जाना और आना इंक्लूड होता है। लेकिन आप जब कभी भी हेलीकॉप्टर की ऑनलाइन बुकिंग करोगे तो उसमें आपको जून मंथ तक फुल बुकिंग मिलने वाली है। तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं अपने दूसरे विकल्प की। जी हाँ दोस्तों, जो हमारा दूसरा विकल्प है वो है भाई घोड़े खच्चर, जो कि आपसे तीन हज़ार रुपये प्रति व्यक्ति के हिसाब से लेते हैं और आपको मंदिर से एक डेढ़ किलोमीटर पहले ड्रॉप कर देते हैं, जहां से आपको आगे की यात्रा पैदल करनी होती है। आखिर में जो लास्ट विकल्प बचता है वो है पालकी। दोस्तों पालकी का रेट आपके वजन के हिसाब से तय किया जाता है, तो पालकी का जो रेट है वो उसी समय तय करना होता है। दोस्तों गौरीकुंड से और केदारनाथ मंदिर के बीच में आपको खाने पीने की चीज़ों से लेकर बहुत ही खूबसूरत नज़ारे देखने को मिल जाते हैं, जो कि आपकी थकान को काफ़ी हद तक कम कर देते हैं। दोस्तों यात्रा मार्ग में आपको शॉर्टकट रास्ते भी देखने को मिल जाएंगे, पर आप इन रास्तों का बिल्कुल भी यूज़ मत कीजिएगा, इनको अनदेखा कर दीजिएगा, क्योंकि ये रास्ते काफ़ी फिसलन वाले होते हैं। मंदिर में दर्शन करने के लिए आपको एक टोकन मिलता है, जो कि आपके registration को देखने के बाद दिया जाता है। इसलिए आप अपना registration नंबर की फ़ोटोकॉपी या फिर ऑनलाइन registration का जो प्रूफ होता है वो अपने पास ज़रूर रखिएगा। मंदिर के पास ही आपको बहुत सारी प्रसाद की दुकानें मिल जाएंगी। दोस्तों केदारनाथ मंदिर तक पहुंचने और मंदिर के अंदर दर्शन करने के लिए की गई आपकी मेहनत उस वक्त आनंद में बदल जाती है जब आप बाबा केदारनाथ जी के मंदिर से दर्शन करके बाहर आते हैं, मानो जैसे शरीर में एक अलग सी जान आ गई हो।
दोस्तों, केदारनाथ मंदिर में दर्शन के बाद आप जा सकते हैं भैरव बाबा के मंदिर, जो कि केदारनाथ मंदिर से डेढ़ किलोमीटर की दूरी पर है। भैरव बाबा के मंदिर से केदार घाटी का जो खूबसूरत सा नज़ारा होता है उसको लफ्ज़ों में बयां करना बहुत मुश्किल है।
तो फ्रेंड्स फाइनली हम पहुंच चुके हैं भैरव मंदिर और केदारनाथ मंदिर रह गया, वो देखिए इतनी नीचे। Very good. चलो ऊपर चले, चलो। ओ ये आ गए भाई बिल्कुल टॉप पे।
दोस्तों, आप केदारनाथ मंदिर के आसपास भी रात को रुक सकते हैं। यहाँ पर आपको टेंट, होटल और खाने की सुविधा मिल जाएगी। टेंट यहाँ पर आपको पाँच सौ और होटल पंद्रह सौ की शुरुआती कीमत से मिल जाते हैं। तो दोस्तों, अब बात कर लेते हैं कि इस यात्रा को करने में आपको कम से कम कितना टाइम लगने वाला है और कम से कम कितना आपका खर्चा आने वाला है। दोस्तों, केदारनाथ यात्रा को लोग देश के अलग अलग हिस्सों से आके करते हैं, इसलिए दूरी के हिसाब से सभी को अलग अलग समय लगता है और सभी का अलग अलग खर्चा आता है। पर अगर हरिद्वार से इस यात्रा की शुरुआत की जाए तो आपको कम से कम तीन दिन का समय लगने वाला है और प्रति व्यक्ति आपको तीन से चार हज़ार तक का खर्चा आने वाला है। दोस्तों, कैसे, वो आगे चल के मैं आपको एक एग्जाम्पल के थ्रू समझाता हूँ। दोस्तों, अगर आप कम से कम दो लोग मिलकर इस यात्रा को हरिद्वार से शुरू करते हैं तो जो आपका बस का जो किराया है वो लगने वाला आपका हरिद्वार से सोनप्रयाग और गौरीकुंड और फिर वापस गौरीकुंड से सोनप्रयाग होते हुए हरिद्वार, तो प्रति व्यक्ति जो आपका बस का जो किराया है वो बनता है ग्यारह सौ रुपये का। दो लोगों का मिलाएं तो बाईस सौ रुपये। ऐसे ही होटल की बात करूं तो होटल आपको पंद्रह रुपये की शुरुआती कीमत पर मिल जाते हैं और आपको कम से कम यहाँ दो नाइट रुकना पड़ सकता है। तो दो नाइट के हिसाब से आपका जो खर्चा आने वाला है वो आने वाला है तीन हज़ार रुपये का। और अगर मैं फूड की बात करूं तो पर डे के हिसाब से दो लोगों का जो यहाँ पे खाने का खर्चा है वो आप मान के चलिए हज़ार रुपये। दो दिन के हिसाब से आपका जो खर्चा है खाने का वो आने वाला है दो हज़ार रुपये। इन सब चीज़ों को अगर हम टोटल कर दें तो जो टोटल है वो आता है बहत्तर सौ रुपये का। और इसको अगर हम दो लोगों के हिसाब से डिवाइड कर दें तो छत्तीस सौ रुपये पर पर्सन यानी पर व्यक्ति के हिसाब से आपका खर्चा निकल आता है।
दोस्तों, अगर केदारनाथ यात्रा करने का मैं सही वक्त बताऊं तो वो है अक्टूबर, जब भीड़ भी कम होती है और आपकी यात्रा का खर्च भी कम आने वाला है। बाकी जब बाबा का बुलावा आएगा तो जाना तो पड़ेगा ही। तो दोस्तों, ये थी केदारनाथ से जुड़ी हुई ब्रीफ में जानकारी। उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा और अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। आप सभी लोग खुश रहें और जो भी लोग यात्रा करने वाले हैं उनकी यात्रा मंगलमय हो। जय केदारनाथ बाबा की।